नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Examnews में। दोस्तों हरियाणा जीके की हार्ड सीरीज हम आपके लिए लेकर आए हैं और दोस्तों इससे पहले मैंने बयालीस वीडियो अपलोड कर दिए हरियाणा जीके के हार्ड सीरीज की। प्लेलिस्ट में वो सभी वीडियो आपको मिल जाएंगी। अगर किसी भाई ने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ एक बार ज़रूर देख लें। उन सभी वीडियो में अच्छा लेवल है, आपके लिए अच्छे से तैयारी करवाई गई है। उन सभी वीडियो में जो प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं या फिर जिनके ज़्यादा चांस हैं आने के, वही प्रश्न करवाए गए हैं। अच्छा लेवल है, जो लेवल होता है अस्सी और नब्बे सौ के बीच का, वो लेवल करवा रहे हैं आपके लिए। इजी प्रश्न आप कहीं से भी कर सकते हैं। दोस्तों ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे। पहला प्रश्न है आप सभी के लिए, ये पेपर करा रहा हूँ मैं आपको आईटीआई का। एक वीडियो मैंने कल भी डाली थी इन पेपरों से संबंधित, इसके ऊपर मैं पाँच से छः वीडियो बनाऊंगा, सारी कंप्लीट करा दूंगा। क्योंकि ये वीडियो हम इसलिए करा रहे हैं क्योंकि अभी कुछ समय पहले दिसंबर महीने में एचएससी के ऑनलाइन पेपर हुए हैं, उनमें अच्छे लेवल के प्रश्न पूछे गए हैं, वो ही हम आपको करा रहे हैं और ईजी प्रश्न बिल्कुल नहीं कराएंगे। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना और साथ के साथ बेल आइकन वाला बटन भी प्रेस कर देना। दोस्तों पहला प्रश्न है, जल्दी कंप्लीट करेंगे इस वीडियो को। हरियाणा के वास्तुकार व हरियाणा के तीसरे मुख्यमंत्री कौन है? ये बंसीलाल है। या प्रश्न सीधा पूछ सकता है हरियाणा का वास्तुकार किसे कहते हैं? बंसीलाल को कहते हैं। और ये भी पूछ सकता है बंसीलाल किस जिले के हैं? भिवानी से इनका संबंध है, इसे लोहपुरुष भी कहते हैं। अगला प्रश्न देख लें। बनावली एक पुरातत्व स्थल है जो सिंधु घाटी सभ्यता के समय का है, हरियाणा के किस जिले का है? फतेहाबाद। दोस्तों प्रश्न आ सकता है बनावली की खोज किसने की है? आर एस बिष्ट ने उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। दोस्तों प्रश्न आ सकता है कुनाल कहाँ पर है सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल? वो भी आपका फतेहाबाद में। और दोस्तों कुनिंद अम्बाला में है। हम कुछ प्रश्न अलग भी करा रहे हैं, उससे संबंधित हो सकता है वो प्रश्न आने वाले एग्जाम में पूछ लिए जाएं। नेक चंद द्वारा जो निर्मित रॉक गार्डन वो कहाँ पर है? चंडीगढ़ में। या प्रश्न पूछ सकता है चंडीगढ़ में कौन सा गार्डन है? Rock garden. और दोस्तों चंडीगढ़ की जो स्थापना की गई है उन्नीस सौ बावन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसकी स्थापना की थी। यहाँ से भी प्रश्न पूछ सकता है, बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं। आगे देखते हैं, हरियाणा के नीरज चोपड़ा को दो हज़ार अठारह में उनकी उपलब्धियों के लिए E S P N India multi sports award से सम्मानित किया गया। वह कौन सा खेल खेलते हैं? दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं, नीरज चोपड़ा पानीपत से है, इनका संबंध पानीपत से है और ये काफ़ी युवा हैं और इन्होंने बहुत कम उम्र में काफ़ी उपलब्धि जो काफ़ी ज़्यादा उपलब्धियां हासिल कर ली हैं और ये जो भाला फेंक से संबंधित हैं। आगे बात करते हैं, नवंबर दो हज़ार उन्नीस की तारीख में हरियाणा की सबसे बड़ी पार्टी आपको पता है, इसके बारे में नहीं बताऊंगा, भारतीय जनता पार्टी है। ये प्रश्न अच्छा है। दो हज़ार अठारह I S S F विश्व कप में हरियाणा की शूटिंग चैंपियन मनु भाकर ने कितने स्वर्ण पदक जीते? दो। दोस्तों एचएससी ने यहाँ से जो प्रश्न पूछे गए हैं, अठारह की करंट अफेयर से प्रश्न पूछे गए हैं।
बात करते हैं अगला प्रश्न, अच्छा प्रश्न है। हरियाणा सरकार द्वारा प्रस्तुत किए गए मोबाइल पशु चिकित्सा क्लिनिकों के माध्यम से पशुपालकों के घर पर उपलब्ध पशुधन के लिए निःशुल्क पशु चिकित्सा सेवा और स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं का नाम बताएं। यहाँ से पशु संजीवनी सेवा, ये भी पूछ सकता है पशु संजीवनी सेवा का संबंध किससे है। ये एक मोबाइल पशु चिकित्सा क्लिनिक के माध्यम से जो सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती हैं उनसे इसका संबंध है। अगला प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट है। मेवात हरियाणा से गायन reality show Indian Idol season ten जीता, किसने जीता? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सलमान अली। ये सबसे पिछड़े हुए एरिया से हैं और इनका संबंध कहाँ से है? मेवात से। और मेवात कहाँ था? हरियाणा के अंदर। बात करते हैं अगला प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये खोरिया जो नृत्य है ये झूमर नृत्य का एक सामूहिक रूप है। यह नृत्य रूप विशेष रूप से महिलाएं द्वारा किया जाता है। प्रश्न आ सकता है महिलाओं के द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है, तो आपको ध्यान देना है खोरिया और झूमर नृत्य ये महिलाओं के द्वारा किया जाता है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यही है, ये किसका सामूहिक भाग है? झूमर का। पूछ सकता है झूमर किसका सामूहिक भाग है या खोरिया किसका सामूहिक भाग है। तीन चार प्रश्न बन जाते हैं यहाँ से। आगे बात करते हैं हरियाणा के नृत्य रूप झूमर को अपना यह नाम एक आभूषण से मिला है। प्रश्न यहाँ से पूछा गया है आभूषण से किस नृत्य को नाम दिया गया है, किससे मिला है? झूमर। झूमर को आभूषण का रूप दिया गया है। इसे जो युवा विवाहित जोड़ा होता है, जो महिलाएं द्वारा माथे पर पहना जाता है, ये अच्छा प्रश्न है। प्रश्न पूछ सकता है झूमर कहाँ पर पहना जाता है? ये महिलाओं के द्वारा माथे पर पहना जाता है और इसका जो नाम दिया गया है एक आभूषण से इसका नाम रखा गया है। और दोस्तों झूमर को हरियाणा का गिद्धा के नाम से भी जाना जाता है। या प्रश्न पूछ सकता है हरियाणा का गिद्धा किसे कहते हैं? झूमर। ये आपको ध्यान रखना, चार पांच प्रश्न बन गए यहीं से। आगे बात करते हैं हरियाणा के शेक्सपियर या कालिदास के नाम से जाने माने दीपचंद बहमन हरियाणा के किस जिले के हैं? दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं जो हरियाणा के शेक्सपियर या कालिदास वो किसे कहते हैं? सोनीपत के हैं दीपचंद बहमन। लेकिन दोस्तों एक और बात बता रहा हूं, अगर प्रश्न में सीधा यह भी आ सकता है कि हरियाणा का शेक्सपियर किसे कहते हैं, वो भी लक्ष्मी चंद थे शेक्सपियर। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा प्रश्न घुमा दिया, शेक्सपियर और कालिदास दोनों एक साथ दे दिए हैं, तो आपको आंसर क्या लगाना, दीपचंद बहमन लगाना है और कहाँ के हैं? सोनीपत के। ये प्रश्न अच्छा है। अयोध्या प्रसाद गोलिया जिन्होंने भारतीय दर्शकों के लिए उर्दू कविता पेश की, हरियाणा के किस जिले के हैं? प्रश्न आ सकता है। पहला प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ, हरियाणा का उर्दू कवि शायर किसे कहा जाता है? शायर के नाम से आ सकता है तो आपका आंसर होगा अयोध्या प्रसाद गोलिया। प्रश्न आ सकता है अयोध्या प्रसाद गोलिया क्या करते थे? उर्दू में कविता लिखते हैं। प्रश्न आ सकता है अयोध्या प्रसाद गोलिया कहाँ के हैं? गुरुग्राम के, जैसे कि ये पूछा गया। प्रश्न आ सकता है अयोध्या प्रसाद गोलिया गुरुग्राम में किस स्थान के हैं? बादशाहपुर। चार प्रश्न बता दिए आपको अलग से, और मुझे उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। बात करते हैं आगे थोड़ी सी। जी हाँ, ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं भक्ति भारती तुलसीदास शर्मा दिनेश की एक काव्य रचना है। यह कवि हरियाणा के किस जिले के हैं? सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ जितने उपन्यास, नाटक, कहानी किसने कौन सी लिखी, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो अपलोड कर दी है, प्लेलिस्ट में आपको वो मिल जाएगी, वहाँ से आप पूरी हिस्ट्री पढ़ सकते हैं, सभी की जानकारी मिलेगी आपको वहाँ पर। इसलिए हम आपसे बार बार बोलते हैं प्लेलिस्ट में जाकर देख लें सारी वीडियो, सारा प्रश्न जो भी हमने कराए हैं, सारे प्रश्न आज तक वो अच्छे करवाए, अच्छे लेवल के करवाए हैं। वहाँ से जितने भी प्रश्न ये पूछे जा रहे हैं वो सभी मिल जाएंगे आपको हमारी प्लेलिस्ट में। दोस्तों ये भक्ति जो भारती है तुलसीदास शर्मा ने, ये इनका संबंध कहाँ से है? भिवानी से है, और काव्य रचना की है इन्होंने, वहाँ पर सारी डिटेल मिलेगी सभी की। अयोध्या प्रसाद गोलिया, बाल मुकुंद गुप्त, विशंभरनाथ कौशिक, ये सारी जानकारी वहाँ पर मिल जाएंगी। जितने भी शायर कवि हैं या हास्य व्यंग कवि हैं, जितने भी हरियाणा के, पूरी जानकारी मिलेगी आप सभी को प्लेलिस्ट में। बात करता हूँ हरियाणा के किस जिले में मुख्य रबी फसल गेहूँ है, जबकि मुख्य खरीफ फसल धान है, पानीपत। इजी प्रश्न है लेकिन थोड़ा सा घुमा दिया है। आगे देखते हैं थोड़ा सा, हरियाणा के जिले को कन्नौद के नाम से जाना जाता है। ये आसान प्रश्न है, महेंद्रगढ़ खनिजों का शहर भी कहते हैं। जो इजी प्रश्न है उनके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा। जी हाँ, ये भी प्रश्न ठीक है लेकिन इतना हार्ड भी नहीं है। हरियाणा का इक्कीसवां जिला, इसका नाम पलवासुर नामक एक राक्षस के नाम से मिला। वह पांडवों के शासनकाल में इस स्थान पर राज करता था। कहाँ पर करता था? पलवल। पांडवों के शासनकाल में पलवल में राज करता था। इजी प्रश्न है, हार्ड नहीं है बिल्कुल भी। हो सकता किसी भाई के लिए हार्ड हो क्योंकि जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं। हम सभी प्रश्न करा रहे हैं आप सभी के लिए। हरियाणा के पर्यटक परिसरों के नाम राज्य में पाए जाने वाले किस नाम पर हैं? पक्षियों के नाम पर है जितने भी पर्यटक है हरियाणा के अंदर। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब हरियाणा के अंदर कितने पर्यटक हो गए, एक और बन गया आपका राखीगढ़ी में। दोस्तों राखीगढ़ी में एक म्यूजियम भी स्थापित किया जाएगा और टोटल आपके जो पर्यटक हो गए हैं वो अब चवालीस हो गए हैं, पहले तैंतालीस है। सभी पर्यटकों के नाम किसके नाम पर है? पक्षियों के नाम पर। वो कौन सा राज्य है? हरियाणा। हरियाणा के कैथल जिले की प्रमुख फसल, जैसे कि आपको पता है कैथल की जो प्रमुख फसल है बासमती चावल। किसी को नहीं पता होगा, मैं बता रहा हूँ। करनाल में भी चावल सबसे अधिक होता है। करनाल को धान का कटोरा कहते हैं, जबकि हरियाणा का Paris Karnal, Paris of Haryana, लेकिन बात वही है, लेकिन एचएससी ने इसका अलग आंसर बना दिया है पंचकुला। और दोस्तों बासमती चावल सबसे अधिक कैथल के अंदर होता है, प्रमुख फसल है इसकी। और सबसे बड़ी यही है जो फसल की जितनी बाकी चावल की जितनी भी सारी किस्म है, जो वैरायटी है, वो सबसे अधिक कहाँ पर मिलती हैं? कैथल के अंदर। थोड़ा सा आगे देख लेते हैं। कुछ प्रश्न पंचायत से संबंधित है, इनका भी संबंध हरियाणा से पूछ लेता है कई बार। एक नगर निगम द्वारा प्रसिद्ध क्षेत्र के नगर पालिका क्षेत्र कहा जाता है, जिसे आगे प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है, जिसे क्या कहते हैं? वार्ड। पूछ सकता है। एक प्रश्न और है, पंचायती राज प्रणाली की एक मध्य सत्र इकाई है पंचायत समिति। थोड़ा सा ध्यान रखना, हर शिफ्ट में पूछा गया है। अगला प्रश्न अच्छा है, उच्च गुणवत्ता वाली सब्जी पैदा करने के लिए हरियाणा के किस जिले में पहली भारत इजराइल कृषि परियोजना स्थापित की गई है? इंपोर्टेंट, करनाल। पहली भारत इजराइल कृषि परियोजना कहाँ स्थापित की गई है? करनाल के अंदर। हरियाणा कौन सा जिला खनिजों से भरपूर है? जी हाँ, इसके बारे में अभी हमने आपको बताया था महेंद्रगढ़, कुछ जानकारी पहले दी थी मैंने। थोड़ा सा आगे चलते हैं। ये प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। हरियाणा के Chaudhary Devilal herbal nature park के नाम से भी जाना जाता है। यह नाम ये यमुनानगर जिले में स्थित है। जगह पूछ ली है कौन सी जगह पर है? ये रुद्राक्ष वाटिका में है। इम्पोर्टेंट प्रश्न, नया प्रश्न, प्रश्न आ सकता है Chaudhary Devilal herbal nature park Yamunanagar में कहाँ स्थापित किया गया है? रुद्राक्ष वाटिका। या फिर पूछ सकता है रुद्राक्ष वाटिका कहाँ पर है? यमुनानगर। इम्पोर्टेंट प्रश्न। सारे प्रश्न करा दिए और मेरे हिसाब से अब कोई प्रश्न नहीं बचा है। और मुझे उम्मीद है आप सभी को ये प्रश्न ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर आप सभी को प्रश्न पसंद आए तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों आप सभी ने ये वीडियो यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।